Vivo V29 ले लिया है, टेम्पर्ड ग्लास ढूंढ रहे हो, आ जाओ दिला दूंगा। टेम्पर्ड ग्लास कैसे लगाना है देखो वीडियो सिखा दूंगा।
तो सबसे पहले आप अपने फ़ोन को किसी फ्लैट सरफेस पर रख लेंगे, ठीक है। इस पर कंपनी के द्वारा एक प्लास्टिक फिल्म दी हुई होगी, उसको आपको उखाड़ के हटा देना है। याद रखिए वो टेम्पर्ड ग्लास नहीं है, उससे आपके फ़ोन को प्रोटेक्शन नहीं मिलने वाला है। वो दो चार दस दिन एक महीना में आपका उखड़ जाएगा, ठीक है। आपको चाहिए एक परफेक्ट टेम्पर्ड ग्लास, और क्योंकि आपका डिस्प्ले कर्व है तो इसके लिए नॉर्मल टेम्पर्ड ग्लास नहीं आता है, UV tempered glass आता है, जिसको लगाने का तरीका थोड़ा सा अलग होता है। सबसे पहले एक बार टेम्पर्ड को नाप के देख लो कि किस तरीके से लगाना है। उसके बाद बॉक्स के अंदर आपको एक वाइप किट मिलती है, एक लिक्विड ग्लू मिलता है और एक यूवी लाइट मिलता है, ठीक है। इन दोनों चीज़ों का ख़ास इस्तेमाल यहाँ पे होने वाला है। सबसे पहले इस पाउच को खोल लेते हैं। इसके अंदर से यहाँ पे दो तीन तरह के कंटेंट निकलते हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको वेट वाइप निकलेगा। वेट वाइप से यानी कि ये गीला होगा, बाय चांस अगर ये सूखा निकल जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा पानी या कॉलिन कुछ भी लगा दो, बस तेल वगैरह मत लगाना, ठीक है। और इससे अपने फ़ोन की स्क्रीन को बढ़िया से रब करके साफ़ कर दीजिए। अगर आपका फ़ोन नया है तो ज़्यादा साफ़ करने की ज़रूरत नहीं है, पुराना है तो फिर ज़्यादा साफ़ करना पड़ेगा, क्योंकि अगर डस्ट वस्ट रहेगा तो ठीक तरीके से UV tempered glass जो है वो फिट नहीं हो पाएगा। उसके बाद जो है यहाँ पर आपको डस्ट स्टिकर छोटे-छोटे अब्जॉर्बर मिलते हैं। इसको आप अपने फ़ोन के ऊपर में और नीचे में लगा दोगे, जहाँ पर के स्पीकर के होल होंगे, ठीक है। जो भी होल होगा उस पर लगा देना, क्योंकि बहुत सारे लोगों का शिकायत आता है कि भाई यूवी टेम्पर्ड लगाने के बाद आवाज़ कम आ रही है, कम जा रही है, तो ये उसको फिक्स करने के लिए है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ऊपर में जो है छेद था तो हमने वहाँ ऊपर लगा लिया, नीचे में हमने नहीं लगाया। एक बार और बढ़िया से पोंछ लेते हैं। उसके बाद आप याद रखिए UV tempered glass के पीछे एक फिल्म होगी पतली सी, उसको आप फ़ोन से थोड़ा हटा के रिमूव कीजिएगा, ठीक है। क्योंकि फ़ोन पे अगर लगा के रिमूव करोगे तो हो सकता है कि उससे कुछ डस्ट गिर जाए फ़ोन के ऊपर। अब जो हमारी ग्लू की बोतल थी उसको अपने फ़ोन के स्क्रीन पे आप डालिएगा, ठीक है। डालने के बाद देखिएगा कि वो बायां दायां तो नहीं भाग रहा है। अगर वो बायां दायां भाग रहा है खुद से तो मतलब कि आपका फ़ोन एकदम सही फ्लैट सरफेस पे नहीं रखा हुआ है, ठीक है। फुल बोतल ग्लू मत डालिएगा, उतना का ज़रूरत नहीं है, आधा से थोड़ा ज़्यादा डालिएगा, जितना कि आप देख सकते हैं मैंने डाला, क्योंकि ज़्यादा डालोगे सूखने में बहुत टाइम बर्बाद होगा और उस टाइम में हो सकता है कि वो साइड से निकल के आपके स्पीकर ग्रिल्स के अंदर चला जाए, स्पीकर का होल या माइक्रोफोन का होल, वो आपको अलर्ट रहना है, ठीक है। और उसको बायां दायां फेरना नहीं है, ठीक है। एक बार आपने यूवी टेम्पर्ड डिस्प्ले पर रख दिया, फिर आपको उसको उखाड़ना नहीं है, ठीक है। नॉर्मल टेम्पर्ड ग्लास में हम लोग उखाड़ के दोबारा लगा देते हैं, यहाँ नहीं होगा। अगर आपको लगता है कि कहीं थोड़ा सा टेम्पर्ड ग्लास ऊपर नीचे हो गया है तो एक फिंगर रख के उसको ज़रा सा ऊपर ज़रा सा नीचे की तरफ आप हिला देंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। वैसा करने से क्या होगा, सारा का सारा एयर पार्टिकल ऑटोमेटिक निकल जाएगा। देख सकते हैं आप, मैं हल्के हल्के इसको हिला रहा हूँ जिससे कि हमारा एयर का पार्टिकल जो भी है वो निकल गया। आप देख सकते हैं आप, हो गया पूरा कंप्लीट। अब इसके बाद आपको इसको सूखने के लिए छोड़ना है, लेकिन ऐसे नहीं छोड़ना है, ठीक है। अगर यूवी ग्लू कहीं से आपको निकलता हुआ दिख रहा है तो आप उसी वक्त पोंछ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, वो साफ़ हो जाएगा। बाद में भी रबड़ की तरह निकल जाता है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं होता है। बहुत सारा मिथ है इसके ऊपर कि इससे प्रॉब्लम होती है, ऐसा कुछ नहीं है, ईजिली रिमूव भी हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब आपको यूवी लाइट इसके ऊपर कंटिन्यूसली 10 से 15 मिनट के लिए मारनी है। अब ये आपके ऊपर है, आप यूवी लाइट 10 मिनट मारो, 15 मिनट मारो, जब तक ना सूख जाए तब तक मारते रहना, ठीक है। प्लस थोड़ा 10 मिनट यूवी लाइट मारने के बाद 10 मिनट आप इसको धूप में रख दो या 5 मिनट धूप में रख दो, बहुत जल्दी सूख जाएगा क्योंकि धूप से भी यूवी लाइट निकलती है, ठीक है। यहाँ पे जैसा कि हम कर रहे हैं ऊपर नीचे ऊपर नीचे, इसी तरह आपको जो है अप्लाई करना है। और टेम्पर्ड ग्लास जब आपका पूरा फिक्स हो जाए, सूख जाए, तो वो जो हमने स्टिकर लगाया था नीचे में ऊपर साइड में, उसको रिमूव कर देना।
तो टेम्पर्ड ग्लास हमारा लग चुका है और लगने के बाद कुछ इस तरीके से दिखेगा। सेम यही टेम्पर्ड ग्लास आपको Vivo V29 और V29 Pro दोनों में फिट हो जाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगी लगाने में, सारा प्रोसेस इजीली हो जाएगा जैसा कि मैंने वीडियो में दिखाया। लगाने के बाद आपका टच भी एकदम सही वर्क करेगा, कहीं से भी कोई भी दिक्कत आपको आपके टच में नहीं होगी। जैसा कि आप देख सकते हैं साइड से पूरी तरीके से प्रॉपर फिटिंग हुई है। तो गाइज इस वीडियो में बस इतना ही, हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a great day. Product purchase करने की लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी।